देखिए बच्चों, आज हम लोग क्या करेंगे, तो आज हम करने वाले हैं Practice set 1.2 के कौन-कौन से क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, 10 और 11, ठीक है। और इसके पहले के सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर लिए हैं अपने पिछले वीडियोस में, तो आप लोग क्या कर सकते हो, पिछले वीडियोस को देख सकते हो। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिएगा, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 9। तो देखो स्टूडेंट, इसमें क्या लिखा हुआ है, आपके सामने एक फिगर है और इसमें कुछ बातें बताई जा रही है। आइए जरा देखते हैं। इसमें लिखा है कि इन ट्रायंगल ए बी सी, इसमें आप देख सकते हो सेगमेंट बी डी, ये क्या है, ये बाइसेक्ट कर रहा है। किसको बाइसेक्ट कर रहा है, एंगल ए बी सी को, ओके। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिएगा लेंथ ऑफ ए बी कितना दिया है, ये हमारा एक्स है। फिर उसके बाद बी सी कितना है, जैसे कि आप देख सकते हो x plus five, A D कितना है एक्स माइनस टू, और ये जो आपको डी सी दिखाई दे रहा है ये कितना है, ये है एक्स प्लस टू। तो फिर हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना है, हमें यहाँ पे वैल्यू ऑफ एक्स यानी कि एक्स का वैल्यू फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे, बहुत आसान है, इसमें हम लगाएंगे हमारा एंगल बाइसेक्टर थियरम, ओके। तो चलिए फटाक से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं प्यारे बच्चों। देखिए यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, पहले यहाँ पे मैं लिख देती हूँ सॉल्यूशन, उसके बाद क्या करना है, सुनो अच्छे से ध्यान से सुनो, बहुत सिंपल सवाल है। देखिए यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि ट्रायंगल ए बी सी में, in triangle A B C, triangle A B C में हमने ये देखा कि ये जो रे बी डी है ना, ये बाइसेक्टर है। कौन से एंगल का बाइसेक्टर है, तो एंगल ए बी सी का। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि सेगमेंट, सेगमेंट या फिर रे चलेगा, जैसे क्वेश्चन में लिखा है वैसे लिखते हैं ना, सेगमेंट बी डी बाइसेक्ट्स, ये बाइसेक्ट कर रहा है। अच्छा, किसको बाइसेक्ट कर रहा है, bisects angle A B C. तो अगर ऐसा कुछ है तो हम इसमें एंगल बाइसेक्टर थियरम लगा सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर लिखेंगे so therefore by angle bisector theorem, ठीक है। अब चलो बताओ एंगल बाइसेक्टर थियरम क्या कहता है। तो एंगल बाइसेक्टर थियरम ये बात कहता है, क्या बात कहता है, जैसे जिस एंगल का बाइसेक्टर ड्रॉ किया गया है उस एंगल के जो अपोजिट में साइड है उसका रेशियो किसके इक्वल हो जाएगा, तो जो रिमेनिंग टू साइड्स है ना उनके रेशियो के इक्वल हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर कुछ ऐसा बनेगा A D upon D C, देखो A D upon D C ये किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, तो ये इक्वल हो जाएगा A B upon B C के। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ A B upon B C, okay, बात समझ में आई। अब हम क्या करेंगे, सारे वैल्यूज को यहाँ पर पुट करेंगे। तो चलिए बताइए ए डी कितना दिया है, A D x minus two, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है स्टूडेंट एक्स माइनस टू, और डी सी कितना है एक्स प्लस टू, यहाँ पर मैंने लिख दिया एक्स प्लस टू, ओके। फिर ए बी कितना है, वो है एक्स यूनिट का, और बी सी कितना है एक्स प्लस फाइव, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है प्यारे दोस्तों एक्स प्लस फाइव। अब चलिए इसको जल्दी जल्दी सॉल्व करते हैं। तो कैसे होगा सोचना पड़ेगा, दिमाग लगाओ। देखो एक काम करेंगे हम यहाँ पे ये x प्लस फाइव को इधर भेजते हैं, x प्लस टू को उधर भेजते हैं, ठीक है, ओके। तो x प्लस फाइव इधर डिवाइड में, इधर आने के बाद मल्टीप्लाई में हो जाएगा, यानी कि कुछ ऐसा कंडीशन बनेगा। कैसा, देखो ये x माइनस टू तो पहले से है ही, लेकिन ये x प्लस फाइव इसके साथ आकर के मल्टीप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही होगा, ये x तो पहले से है ही, लेकिन x प्लस टू इधर आकर के इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा ऐसे। अच्छा ऐसे, हाँ बिल्कुल।
अब क्या मल्टीप्लाई करो, आओ थोड़ा सा कलर इसका बदल लूं। देखिए क्या होगा, हम इस x का मल्टीप्लाई इन दोनों टर्म्स में करेंगे, फिर उसके बाद ये जो टू दिखाई दे रहा है माइनस टू, इसका मल्टीप्लाई इन दोनों टर्म्स में करेंगे। तो x का मल्टीप्लाई x में किया तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर आ जाएगा, x का मल्टीप्लाई फाइव में किया तो यहाँ पर आ जाएगा फाइव एक्स, ठीक है। फिर ये माइनस टू का मल्टीप्लाई एक्स में करेंगे तो माइनस टू एक्स आ जाएगा, आएगा ना। फिर माइनस टू का मल्टीप्लाई फाइव में करेंगे तो टू फाइव ज़ा टेन, और ये माइनस में आएगा because plus minus क्या होता है, माइनस होता है, हम सभी को मालूम है। यहाँ पर देखिए x का मल्टीप्लाई x में किया तो एक्स स्क्वायर, x का मल्टीप्लाई टू में किया तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चों टू एक्स, ठीक, ओके। अच्छा अब क्या करें, तो देखो भाई अब क्या करें, बता रहे हैं हम आपको, सुनिए अच्छे से ध्यान से। देखिए यहाँ पर क्या होगा, ये देखो एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर दोनों इक्वल के आजू बाजू में एकदम अपोजिट में है, है ना। इस इक्वल के इधर ये प्लस में है और उधर वो प्लस में है, यानी अगर मैं इसको इधर लेती हूँ तो इधर आने के बाद ये माइनस में हो जाएगा, होगा कि नहीं, बिल्कुल, है ना। तो आओ मैं दिखाऊँ आपको, एक्स स्क्वायर इसको मैंने इधर बुलाया, ये माइनस एक्स स्क्वायर हो गया। फिर five x minus two x करोगे तो कितना आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चों थ्री एक्स आएगा। उसके बाद ये जो टू एक्स दिखाई दे रहा है इसको भी इधर बुला लो, तो जब ये इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा minus two x which is equal to, ये जो टेन दिखाई दे रहा है टेन को बोलो तो उधर जा, तो माइनस टेन उधर जाने के बाद प्लस में हो गया। क्या किया हमने, बस यहाँ पे शिफ्टिंग कर दी है, ठीक है। इन दोनों को इधर बुला लिया, ये जो माइनस टेन था इसको उधर भेज दिया। अब देखो भाई कुछ यहाँ पर कटेगा, क्या कटेगा, ये देखो plus x square minus x square, एक प्लस में एक माइनस में, दोनों को मैंने काट दिया। Three x minus two x करोगे तो तीन में से दो गया तो एक, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा x which is equal to ten. तो आप देख सकते हो x का वैल्यू हमें यहाँ से क्या मिला है प्यारे दोस्तों, तो ये हमें मिलता है टेन। और क्या हमें यही निकालना था? यस बिल्कुल हमें यही निकालना था, find the value of x. लो भाई हमने निकाल लिया। ओके, देखा कितना आसान क्वेश्चन था। तो नाइन्थ क्वेश्चन यहाँ पर होता है कंप्लीट, ठीक। चलो अब हम चलते हैं हमारे अगले सवाल यानी कि क्वेश्चन नंबर टेन पे। तो ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसीलिए आपको इन्हें बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, प्रैक्टिस करनी है हर टाइप के क्वेश्चंस की, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में ये आता है, ठीक। तो आओ अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो कैसे होगा सुनिए ध्यान से। पहले ये क्वेश्चन हम पढ़ेंगे। हमारे सामने है ये फिगर, ओके फिगर है। तो यहाँ पे क्या लिखा है कि इन दिस फिगर आप देखिएगा x is any point, x एक कोई भी पॉइंट है in the interior of a triangle, triangle के अंदर, okay. Point x is join to vertices of triangle, यानी कि पॉइंट एक्स से ट्रायंगल के सारे वर्टाइसेस को हमने ज्वाइन किया है, है ना। तो जब हमने ज्वाइन किया तो यहाँ पे हम देख रहे थे एक और ट्रायंगल बना है ना, और हमने बनाया भी है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से इसमें क्या लिखा है कि P Q is parallel to D F. यहाँ पर मैं थोड़ा सा आ, ये कलर ले लेती हूँ। देखो इसमें लिखा है ये जो आपको पी क्यू दिखाई दे रहा है ना, पी क्यू कहाँ पर है भाई, यहाँ पर, ठीक है। This is parallel to D, D लिखा है ना, ओके। ये दोनों आपस में पैरेलल है। और, और क्या लिखा है, और यहाँ पे ये लिखा है कि क्यू आर, क्यू आर कहाँ पर है, ये ये पैरेलल है, किसके पैरेलल है, ई एफ के पैरेलल है। तो फिर हमें क्या प्रूव करना है कि ये जो पी आर है ना ये डी एफ के पैरेलल होगा, ये हम लोगों को प्रूव करना है। तो देखो इसमें क्या दिया है मैं आपको बताती हूँ, एक बार फिर से अच्छे से सुनो ध्यान से।
कलर चेंज करके दिखा रही हूँ, ठीक है, जिससे आप समझ पाओ। देखो यहाँ पे लिखा है कि ये जो पी क्यू है ना, ये पैरेलल है डी ई के, और, और क्या, और ये जो दिखाई दे रहा है क्यू आर, ये पैरेलल है ई एफ के। तो फिर आपको यहाँ पे प्रूफ करना है, you have to prove that कि P R is parallel to D F, ये चीज हम लोगों को प्रूव करना है। यहाँ पे दो बातें दी गई हैं और ये प्रूव करना है with the help of this activity, ठीक है। चलिए भाई, तो अब इसको हम कंप्लीट करते हैं फटाफट से। बहुत सिंपल सवाल है, इसमें बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम बस आपको लगाना है एंड आंसर आपके हाथ में होगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं। मैं ये कलर ले लेती हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा है कि इन ट्रायंगल एक्स डी ई, तो ट्रायंगल एक्स डी ई कहाँ पर है, देखो एक्स एक्स डी ई, यानी कि इस ट्रायंगल की बात की जा रही है भाई। कौन से ट्रायंगल की, तो ये वाले ट्रायंगल की, ठीक है। तो ट्रायंगल एक्स डी ई में आप देखिएगा कि ये जो पी क्यू है ना, this is parallel to D E, ऐसा क्वेश्चन में दिया गया है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं प्यारे बच्चों given, it is given in the question. Okay, समझ में आया, ये क्वेश्चन में दिया गया है, मैंने यहाँ पे गिवन लिख दिया, ठीक है। तो अब मुझे एक बात बताओ, अगर ये पी क्यू पैरेलल है डी ई के, तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से हम क्या बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो ये अपोजिट साइड में बनने वाला रेशियो है ना, वो क्या हो जाएगा, वो आपस में इक्वल हो जाएगा। यानी कि देखो X P upon P D किसके इक्वल होगा, X Q upon Q E के इक्वल हो जाएगा। तो लिखे हम, देखो एक्स पी पहले से लिखा हुआ है, ये पी डी यहाँ पे आ जाएगा आपका पी डी, ठीक है। फिर इधर से X Q upon Q E, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स क्यू अपॉन में क्या आएगा Q E. Okay, by basic proportionality theorem this is your equation number 1। Okay, इतना क्लियर है। अब उसके बाद यहाँ पे हम दूसरा ट्रायंगल लेंगे। कौन सा ट्रायंगल लेंगे भाई, तो हम यहाँ पर ट्रायंगल लेने वाले हैं प्यारे बच्चों, ये वाला ट्रायंगल एक्स ई एफ। देखो एक्स ई एफ यानी कि ये वाले ट्रायंगल की बात की जा रही है, ठीक है। तो इस ट्रायंगल में हमने क्या देखा कि ये जो क्यू आर है ना, this is parallel to E F, ठीक है। अच्छे से देखना, ये जो क्यू आर है ये पैरेलल है ई एफ के, ऐसा हमारे क्वेश्चन में गिवन है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं गिवन। ओके, ये हमारा क्या है भाई, ये हमारा गिवन पार्ट है, ठीक है। तो देखो भाई, अगर ये दोनों आपस में पैरेलल है तो फिर यहाँ पे जो अपोजिट साइड में रेशियो होगा है ना, तो वो भी क्या हो जाएगा, आपस में इक्वल हो जाएगा by which theorem, basic proportionality theorem. तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं कि X Q upon Q E, देखो यहाँ पर मैं लिखूंगी X Q upon Q E, ये इक्वल हो जाएगा, ठीक है। रुको, ये ई ठीक से नहीं बन रहा, एक्स क्यू ई, ठीक है, ये किसके इक्वल होगा, तो X R upon R F के इक्वल हो जाएगा। तो X R upon R F बराबर, समझ आया ना, एक्स आर कहाँ गया, ये देखो X R upon R F के ये इक्वल हो जाएगा, बराबर। इसको हम लिख देंगे इक्वेशन नंबर 2, और कौन सा थ्योरम, वही बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, आप यहाँ पे लिख करके बता देना बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम।
ओके चलो ये हो गया हमारा बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। अब बच्चों यहाँ पर आपको क्या करना है, इक्वेशन नंबर वन और टू को अच्छे से गौर से देखना है, ध्यान से देखिए। इसमें आप क्या देख पा रहे हैं, क्या आपको सिमिलैरिटी दिखाई दे रही है? तो ये देखो इधर है X P upon P D. अच्छा रुको एक मिनट, एक और बात सुन लीजिए, हमें यहाँ पे क्या प्रूफ करना था कि ये पी आर जो है ना वो डी एफ के आ, मतलब पैरेलल है, ठीक है। तो अब ये दोनों लाइंस पैरेलल कब हो सकते हैं, जब मान लीजिए, मान लीजिए ये हमारा क्या है बच्चों, ये एक पूरा एक ट्रायंगल है, ठीक है, इस ट्रायंगल की हम बात कर रहे हैं, और ये हमारा पैरेलल मतलब ये एक लाइन गया हुआ है, तो ये लाइन इसको इस वाले साइड को, बस इस ट्रायंगल की बात मैं कर रही हूँ, ठीक है, बाकी सबको छोड़ देना। यहाँ पे ये एंगल पॉइंट आर पे ये इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो अगर ये वाला रेशियो देखो X R upon R F और X P upon P D, अगर ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट आ जाते हैं तो फिर हम यहाँ पे बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम के कन्वर्स से क्या बोल सकते हैं कि दिस लाइन यानी कि P R is parallel to D F, जो हमें प्रूव करना था, तो यही हम लाने वाले हैं। यानी कि ये देखो X P upon P D और X R upon R F, इन दोनों को इक्वल लाने वाले हैं, ओके, इक्वेशन नंबर वन और टू से, और उसके बाद जो हमें प्रूव करना है वो प्रूफ हो जाएगा, ओके। तो चलिए अब देखिए इक्वेशन नंबर वन और टू को ध्यान से, एक्स सी को X Q upon Q E इसमें भी है, और इसमें देखिएगा X Q upon Q E इसमें भी है, है ना, मतलब इसका लेफ्ट साइड ये है, इसका देखिएगा इसका राइट वाला साइड, अच्छा इसका राइट वाला साइड ये है, इसका लेफ्ट वाला साइड ये है, है ना, मतलब इसके इक्वल में ये है और इसके इक्वल में ये है, ये दोनों क्या है, सिमिलर है। तो इक्वेशन नंबर वन और टू से हम क्या बोल सकते हैं कि this is equal to this, ऐसा बोल सकते हैं ना। तो देखिएगा यहाँ पर अब हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्यारे बच्चों कि एक्स पी, देखिए X P upon P D ये इक्वल हो जाएगा, किसके इक्वल होगा, तो यहाँ पर देखो X R upon R F के ये क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, और यही तो हमें लाना था। देखो यहाँ पर हमें क्या मिला है, X P upon P D, ये देखो X P upon P D which is equal to X R upon R F, और हमें यही लाना था, ओके। तो यहाँ पर ये रेशियो आपस में इक्वल आ चुके हैं, तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम के कन्वर्स से हम क्या बोल सकते हैं कि P R is parallel to D F, ठीक है। तो बस ये हो चुका है कंप्लीट, आप देख लो, this is, this is very simple question, right. देखिए हम्म, कहाँ पे जा रहे थे, चलो समझ में आ गया आप सभी लोगों को, बहुत अच्छी बात है, देख लीजिए अच्छे से। अब उसके बाद फाइनली इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, which is question number eleven. आइए अब मैं आपको बताती हूँ क्वेश्चन नंबर 11 के बारे में। तो इस पे लगा हुआ है स्टार मार्क, और स्टार मार्क वाले क्वेश्चन जो है वो थोड़े से ट्रिकी होते हैं, पर कोई बात नहीं, हमें तो सारे थ्योरम्स पता है, तो ट्रिकी से ट्रिकी क्वेश्चन आने तो कोई बात नहीं, हम सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए भाई इसमें क्या लिखा हुआ है, इन ट्रायंगल एबीसी। तो अब हमारे सामने कोई फिगर है नहीं, तो हमें ना यहाँ पे फिगर बनाना पड़ेगा। अगर फिगर ना हो तो फिगर बना लिया करो। तो आओ हम फिगर बनाते हैं। क्या लिखा है, ट्रायंगल एबीसी, ओके जी। तो ट्रायंगल एबीसी, लो भाई हमने ट्रायंगल एबीसी बना दिया। इसका नाम भी हम लिख देते हैं जरा, है ना, नामकरण करना बहुत जरूरी है।
Angle A B C triangle, इसमें क्या लिखा है कि ray B D bisects angle A B C, यानी कि एक रे है बी डी जो क्या करता है, जो बाइसेक्ट करता है, किसको बाइसेक्ट करता है, एंगल ए बी सी को, यानी कि इस एंगल को। मतलब एक है हमारे पास bisector, angle bisector B D, जो क्या कर रहा है, एंगल ए बी सी यानी इस एंगल बी को बाइसेक्ट कर रहा है। तो चलो यहाँ पे हम बाइसेक्टर बना देते हैं, यानी कुछ इस प्रकार से, ठीक है। रुको, यहाँ पे लाइन क्यों नहीं बनी प्रॉपरली, ये देखो यहाँ पे बनेगा, ठीक। बी डी जो क्या कर रहा है, जो इसको बाइसेक्ट कर रहा है, यानी कि टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। यहाँ पे हो जाएगा हमारा पॉइंट डी। फिर आगे क्या लिखा है कि रे सी ई बाइसेक्ट्स एंगल, यहाँ पे देखो यहाँ पे रे बी डी था जो मैंने इधर बना दिया, फिर उसके बाद रे सी ई भी है जो बाइसेक्ट करता है एंगल ए सी बी को, मतलब इस वाले एंगल को। तो देखो बच्चों अच्छे से इसको मुझे ना ड्रॉ करना पड़ेगा, रुको, क्योंकि इसमें दो दो बाइसेक्टर आ गए हैं, तो थोड़ा मैं एरो वाला फिगर यहाँ पे बनाऊँ तो ज़्यादा अच्छा है। रुको, ये मेरा एंगल बाइसेक्टर हो जाएगा जो इसको बाइसेक्ट कर रहा है टू इक्वल पार्ट्स में, और यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट बी, बी और ये डी, ठीक है। फिर उसके बाद रे सी है जो एंगल ए सी बी यानी कि इस वाले एंगल को बाइसेक्ट कर रहा है, राइट। तो चलो यहाँ पे एक और हमें एंगल बाइसेक्टर बनाना पड़ेगा, तो यहाँ से ये होकर के जाएगा कुछ ऐसे, बराबर, और इसका नाम क्या हो जाएगा, रे सी ई। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ बच्चों ई, ठीक है, इस प्रकार से। ओके, तो हमें यहाँ पे क्या प्रूफ करना है देखिएगा। और यहाँ पे एक और बात दी गई है कि segment A B is congruent to segment A C, यानी कि ए बी और ए सी दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। तो फिर आप प्रूव कीजिए कि A D is parallel to B C, मतलब ये जो ई डी है ना, ई डी यानी कि ये वाली लाइन, देखो यहाँ पे मैं आपको बना करके बताती हूँ, इस कलर से बनाऊँ मैं, चलो इस कलर से देखो, ये जो आपको ई डी दिखाई दे रहा है ना, ई डी ये पैरेलल है बी सी के, ऐसा हमें प्रूव करना है, ठीक है, समझ में आया। देखो मैं एक बार फिर से अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ, लिसन केयरफुली। यहाँ पे फिगर नहीं था ना, इसीलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन होने के चांसेस है, बट डोंट वरी, फिगर मैंने बना दिया। देखो हमारे पास है ट्रायंगल ए बी सी, अब उसमें हम क्या देख रहे हैं कि एंगल ए बी सी का बाइसेक्टर है रे बी डी। देखो रे बी डी क्या है, एंगल ए बी सी का बाइसेक्टर है, ठीक है। फिर एंगल ए सी बी का बाइसेक्टर क्या है प्यारे बच्चों, सी ई है, ठीक, इतना यहाँ पे क्लियर है, बराबर। मतलब दिस इज कहाँ गया, this is congruent to this, okay. और फिर यहाँ पर क्या बोला गया था, हमें क्या चीज प्रूव करना है कि ये जो आपको ईडी दिखाई दे रहा है ना, दिस इज ईडी क्या है, पैरेलल है किसके, बीसी के, ये चीज हम लोगों को प्रूव करना है, ठीक है। अब ये कैसे प्रूव होगा, हो पाएगा, सुनो अच्छे से सुन लो एक बार। देखो बच्चों, अगर यहाँ पे ऐसा कुछ आ जाए, जैसे हम देख सकते हैं ईडी है और ये बीसी है, तो अगर इनका रेशियो, ये जो यहाँ पे रेशियो है ए अपॉन ई बी और A D upon D C, अगर ये दोनों आपस में क्या आ जाते हैं, इक्वल आ जाते हैं, कॉन्ग्रुएंट बराबर आ जाते हैं, इनका रेशियो दोनों इक्वल आ जाता है, तो फिर कन्वर्स ऑफ बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, उससे हम क्या बोल सकते हैं कि ये जो ई डी है ना, this is parallel to B C. Okay, तो यहाँ पर हमारा मेन काम क्या है, इसका रेशियो और इसका रेशियो दोनों को इक्वल लाना। अभी हम कैसे लाएंगे, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे बच्चों एंगल बाइसेक्टर थ्योरम का, ठीक है। चलो तो इसका सॉल्यूशन हम फटाक से शुरू करते हैं, है ना, अब देरी नहीं करेंगे। चलो बहुत सारी बातें हमने कर ली, अब बस हम लिखने पर ध्यान देंगे। तो देखिए पहले हम क्या करेंगे, पहले हम गिवन लिखेंगे। तो क्या क्या लिखोगे, जो इन्फॉर्मेशन दी गई है उसे हम लिखेंगे। क्या लिखेंगे, in triangle A B C. Triangle A B C में हमने क्या देखा कि रे बी डी, बी डी जो है वो बाइसेक्ट कर रहा है, bisects angle A B C and ray C E bisects angle A C B, ठीक है। और यहाँ पर क्या दिया है, और यहाँ पे एक और बात दी गई है कि segment A B is congruent to segment A C, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमको दी गई है, ओके कोई बात नहीं, देने दो। फिर उसके बाद इसका जो टू प्रूव है वो हम लिखेंगे। तो बोलो भाई हमें क्या प्रूव करना है, we have to prove that, जो प्रूव करना है ना उसे हम यहाँ पर लिख देंगे प्यारे दोस्तों। तो बोलिए हमें क्या प्रूव करना है, हमें यहाँ पे ये प्रूव करना है कि E D is parallel to B C, ठीक है। चलो अब इसका जो प्रूफ है ना वो हम यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं, आइए। चलो तो कैसे करेंगे ध्यान से देखना। देखो बच्चों यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, पहले आप सुनते जाइए। ये जो हमारा ट्रायंगल ए बी सी है इसमें हम क्या देख रहे हैं कि बी डी क्या है, बी डी बाइसेक्टर है। किसका बाइसेक्टर है, एंगल ए बी सी का। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि in triangle A B C, triangle A B C में हमने क्या देखा कि जो रे बी डी है ना, ray B D bisects angle A B C, ठीक है। रे बी डी क्या कर रहा है, वो एंगल ए बी सी को बाइसेक्ट कर रहा है। तो क्या हम इसमें एंगल बाइसेक्टर थ्योरम लगा सकते हैं? यस बच्चों बिल्कुल लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे so therefore by angle bisector theorem, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख दूं बाय एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, ठीक है, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। इस थ्योरम से हम क्या बोल सकते हैं, तो इस थ्योरम से हम एक बात बोल सकते हैं कि देखो अब ये एंगल की हम बात कर रहे हैं, ध्यान से समझना कौन से एंगल की मैं बात कर रही हूँ, ओनली this angle की। तो इसके अपोजिट में कौन सा साइड है, ये वाला। तो यहाँ वाला जो रेशियो है यानी कि A D upon D C, ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो A B upon B C के इक्वल हो जाएगा। समझ में आया? तो देखिए यहाँ पर मैं लिखूंगी, क्या लिखूंगी मैं, देखो यहाँ पे हम लिखेंगे कि A D upon D C, A D upon D C ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो A B upon B C के इक्वल हो जाएगा, ठीक है, A B upon B C के इक्वल हो जाएगा। और इसको हम लिख देंगे प्यारे बच्चों इक्वेशन नंबर वन करके, क्योंकि इसकी ज़रूरत अभी हमें आगे पड़ेगी। ओके, समझ में आया इतना। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर से इसी प्रकार से ये वाला जो हम देख रहे हैं कि एंगल सी का, एंगल ए सी बी का बाइसेक्टर क्या है, रे सी ई है ना। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि सिमिलरली, जैसे हमने ऊपर वाला किया ना वैसे हम इसको भी करेंगे। देखिए similarly, uh, in triangle A B C triangle A B C की ही हम बात कर रहे हैं। इसमें हम क्या देख रहे हैं कि जो रे सी है ना, रे सी ई बाइसेक्ट्स एंगल, कौन से एंगल को, ए सी बी को ये बाइसेक्ट कर रहा है। तो इसीलिए हम क्या कर सकते हैं, इसमें एंगल बाइसेक्टर थ्योरम का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे so therefore by angle bisector theorem, ठीक है, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। तो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम से आप क्या बोल सकते हो, तो यहाँ पे आप ये बात बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो, सुनो ध्यान से देखिए, पहले आपने इस फिगर में देखिए आपको समझ में आ जाएगा। इसके अपोजिट में कौन सा साइड है, ए बी, बराबर। तो यहाँ पे जो रेशियो बनेगा देखो A E upon E B, ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो A C upon B C के इक्वल हो जाएगा, राइट। तो देखो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम ये बात लिखेंगे कि ए अपॉन ई बी, देखिए मैं इधर लिख रही हूँ ए ई अपॉन ई बी, ठीक है, ये किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, तो ए सी, देखो A C upon B C के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया A C upon B C और इसको हम लिख देंगे दोस्तों इक्वेशन नंबर टू करके। क्या लिखेंगे, इक्वेशन नंबर टू, क्योंकि इसकी भी जरूरत हमको आगे पड़ने वाली है। चलो यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से क्लियर है कि नहीं, है ना, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए क्योंकि अब आगे आंसर मिलेगा। ओके चलो यहाँ तक बात समझ में आई। अब देखेंगे स्टूडेंट, तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर, ये गिवन में देखिएगा, ए बी और ए सी दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, यानी कि ए बी की जगह पे क्या हम ए सी लिख सकते हैं या फिर ए सी की जगह पे क्या हम ए बी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। यानी आप समझिएगा ये ए बी और ए सी दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। बस इतनी बात अब आप लोगों को ध्यान में रखनी है एंड आंसर आपके हाथ में बस आने वाला है। अब देखो भाई यहाँ पे हम लिखेंगे कि फ्रॉम वन एंड टू। अब देखो वन और टू से हमें एक बात समझ में आएगा, क्या समझ में आएगा, अच्छे से देखिए इधर ऑब्जर्व कीजिए दोनों को। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, A D upon D C, है ना, ये किसके इक्वल है, A B upon B C के इक्वल है। यहाँ पे देखिएगा ई अपॉन ई बी, ये किसके इक्वल है, A C upon B C के इक्वल है, ठीक है। तो ये A C upon B C और A B upon B C दोनों तो सेम ही है ना, क्यों सेम है, देखो ए सी की जगह पे हम ए बी लिख सकते हैं या फिर ए बी की जगह पे हम ए सी लिख दे लिख सकते हैं। जैसे मान लो अगर यहाँ पर ए बी को हटा करके मैं इधर ए सी लिख दूँ तो क्या हो जाएगा, और दोनों को हम लिख भी सकते हैं क्योंकि ए बी और ए सी दोनों आपस में क्या है भाई, कॉन्ग्रुएंट है, ये बात भी आप ध्यान रखो, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा ए बी की जगह पे मैंने क्या लिख दिया, ए सी, तो ए सी अपॉन बी सी, इधर भी है ए सी अपॉन बी सी। तो देखो दोनों का जो ये वाला साइड है, है ना, राइट साइड, ओके, दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। तो अगर इन दोनों के राइट साइड कॉन्ग्रुएंट है तो फिर ये लेफ्ट साइड भी क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, यानी कि this ratio is equal to this ratio हो जाएगा ऐसा, बराबर। तो देखो इसको अभी मैं मिटा देती हूँ, बस समझाने के लिए मैंने बताया था। तो वन और टू से हमें क्या समझ में आया कि A D upon D C, देखिए A D upon D C ये किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों? तो ये इक्वल हो जाएगा हमारा ए अपॉन ई बी के। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ A E upon E B बराबर? और यहाँ पे एक और बात लिख दीजिएगा कि हमारे क्वेश्चन में एक और बात दी गई थी कि ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट है है ना? और वहीं से तो हमने लिखा कि आ, क्या लिखा? रुकिए यहाँ पे लिखते हैं कि segment A B is congruent to segment A C बराबर? ये भी आपको यहाँ पे लिख करके बताना पड़ेगा। ओके, चलो इतनी बात समझ में आई। अब आपको क्या करना है, अब इसको देखिएगा, इस फिगर को देखिएगा, इसमें क्या लिखा है A D upon D C. देखो A D upon D C ये किसके इक्वल है, ए अपॉन बी के इक्वल है, और यही तो हमें प्रूव करना था। देखो ये वाला रेशियो, ये वाला रेशियो दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, बराबर। और अगर ये दोनों इक्वल है तो फिर ये जो ई डी है ना, ई डी किसके इक्वल, किसके पैरेलल हो जाएगा, बी सी के पैरेलल हो जाएगा। तो इसको आप एक काम करना, ऐसे लिखना इक्वेशन नंबर थ्री करके, क्या लिखेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री करके लिखेंगे। और यहाँ पर अभी फाइनली हम लिखते हैं कि in triangle A B C, triangle A B C में हमने क्या देखा, तो ये हमने देखा कि जो ए डी है ना, A D upon D C किसके इक्वल है, ए अपॉन ई बी के इक्वल है। और ये हमने कैसे लिखा, फ्रॉम थ्री, ठीक है, थ्री से हम ये चीज बोल सकते हैं। तो बोलो by converse of basic proportionality theorem क्या प्रूव हो गया कि E D is parallel to B C, जो हमें यहाँ पे प्रूव करना था। तो आइए अब लिख देते हैं हम फाइनली कि so therefore by converse of BPT, ठीक है, शॉर्ट में इसको बीपीटी कहते हैं, लेकिन मैं पूरा लिख देती हूँ, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थियरम। एग्जाम में ना आप पूरा लिखिएगा, ठीक है, प्रोपोर्शनैलिटी थियरम। तो इस थियरम से हम क्या कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि AD is parallel to BC, बस, हेंस प्रूफ। यहां पर आपका जो क्वेश्चन है ये होता है फिनिश्ड। ये देखिए, ये है आपका फाइनली आंसर, ठीक। चलो देख लो इसको अच्छे से, और अगर कुछ नहीं समझ में आएगा तो मुझे बताना, और पीडीएफ चाहिए तो मिल जाएगा, मैंने बताया आपको Telegram चैनल में मिल जाएगा। और अगर आप हमारे साथ लाइव पढ़ पढ़ना चाहते हैं लाइव लेक्चर में, ठीक है, तो आप लोग क्या कर सकते हो, हमारे इस ऐप को डाउनलोड करके हमारे कोर्स में एनरोल कर सकते हो, ठीक है। बाकी पढ़िए आप लोग अच्छे से, नहीं समझ में आए तो पूछिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अगले वीडियो में हम सॉल्व करेंगे हमारे अगले एक्सरसाइज को, ओके। चलिए बच्चों, बाय बाय एवरीवन।